तेज़ी से फैलने वाला सफ़ेद दाग, जिसे vitiligo या Leucoderma भी कहा जाता है। आप में से कई लोग ऐसे होंगे जिनको सफ़ेद दाग की समस्या होगी, मतलब शरीर में सफ़ेद दाग हुए होंगे, और आपने देखा होगा कि बहुत टाइम से वो एक जगह कहीं पैर पे हुआ है या हाथ पे या गर्दन के पीछे कोई एक जगह हुआ है और लंबे समय से वहाँ पे पड़ा हुआ है। अचानक से चार छः हफ्तों में आपने देखा होगा कि वो अब तेज़ी से फैलने लग गया है, मतलब एक पैर पे था तो दूसरे पैर पे होने लग गया, एक हाथ की कोहनी में था तो अब दूसरे हाथ की कोहनी पे होने लग गया, मतलब बाकी भी और शरीर में दिखने लग गया है। अगर इस तरह की आपकी तकलीफ हो रही है तो वो ऐसा क्यों होता है और उसके बारे में आयुर्वेदिक क्या अप्रोच होना चाहिए, पूरी जानकारी इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का mishraveda में, और आज हम बात कर रहे हैं तेज़ी से फैलने वाले सफ़ेद दाग या फिर जिसे हम vitiligo, Leucoderma या आयुर्वेदिक शब्दों में हम जिसे श्वित्र कहते हैं। तो सफ़ेद दाग का आयुर्वेदिक जो नाम है वो श्वित्र है। सफ़ेद दाग सबसे पहले मॉडर्न साइंस ऐसा बोलता है कि ये केवल कॉस्मेटिक वाली बीमारी नहीं है कि ठीक है वो आपका शरीर का एक नेचुरल कलर था, अब वहाँ पे एक कोई वाइट पैच दिखने लग गया है तो वो ख़राब दिख रहा है, ऐसा नहीं है। ये ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर मतलब जब आपका ही शरीर आपके खिलाफ काम करने लगे या आपका ही शरीर आपके खिलाफ लड़ना चालू कर दे तो उसे ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स बोलेंगे। इस सफ़ेद दाग में भी दो अलग अलग टाइप हमें देखने मिलते हैं। एक तो होता है स्टेबल vitiligo और एक होता है Unstable vitiligo. स्टेबल vitiligo में क्या होगा कि वो दो साल से अगर ज़्यादा हो गए हैं, जो आपको vitiligo के पैच थे वो वैसे के वैसे ही पड़े हुए हैं, नया कोई पैच नहीं आ रहा है तो उसको स्टेबल vitiligo कहेंगे। बट Unstable vitiligo में क्या होगा कि अगर छः हफ्ते के आसपास में आपको नए पैचेस आने लग गए हैं, जो आपको vitiligo मतलब सफ़ेद दाग के जो निशान थे वो अब बढ़ने लग गए हैं, जितना था उसका साइज़ बड़ा होने लग गया है, एक की जगह बहुत सारे होने लग गए हैं। और एक कमाल की चीज़ उन्होंने बोली है कि आपको जहाँ भी चोट लगी थी, मतलब अगर आपको सपोज यहाँ पे कुछ कट लग गया, चोट लग गया तो, और आपको यहाँ पे सफ़ेद दाग था, तो वैसे का वैसे ही जहाँ पे आपको इंजरी हुई है, ट्रॉमा हुआ है या जहाँ भी चोट लगी है वहाँ पे भी आपको सफ़ेद दाग होने लग जाएगा, जिसको कोइबनर फिनोमिना कहते हैं। तो ये तीन चीज़ें अगर पॉजिटिव हो रही है कि छः हफ्ते के अंदर ही आपके सफ़ेद दाग बढ़ने लग गए हैं, तेज़ी से बढ़ने लग गए, नए दाग आने लग गए हैं और जहाँ भी चोट लग रही है वहाँ पर भी सफ़ेद दाग होने लग गया है, तो इसे Unstable vitiligo कहा जाएगा, मतलब तेज़ी से फैलने वाला vitiligo कहा जाएगा। मॉडर्न साइंस में वो कॉर्टिकोस्टेरॉइड स्टेरॉइड्स देते हैं या फोटोथेरेपी करते हैं, या जो बाकुची नाम की एक जो औषधि होती है उसी के अंदर का एक एक्सट्रैक्ट निकालते हैं जिसको सोरालिन कहते हैं, वो लगाकर यूवी लाइट जो होती है, यूवीए लाइट या यूए यूवीबी लाइट्स जो होती हैं उनका लाइट्स देते हैं, फोटोथेरेपी देके ठीक करने की कोशिश करते हैं। हम आयुर्वेद में क्या करते हैं, सबसे पहले इस तरह की जो चीज़ें आपको देखने मिलेगी कि तेजी से सफ़ेद दाग फैलने लग गया है, ये ज़्यादातर आपको या तो गर्मी के मौसम में देखने मिलेगा या शरद ऋतु के मौसम में देखना मिलेगा। शरद ऋतु अर्थात 15 अगस्त से लेकर जो 15 नवंबर के आसपास का जो मौसम होता है, खास करके जिसको अक्टूबर हीट कहते हैं, तो ये दो मौसम में आप देखेंगे कि आपको सफ़ेद दाग के फैलने की या तेज़ी से बढ़ने वाली तकलीफ आपको ज़्यादातर देखने मिलेगी। ऐसा इसलिए होता है कि जब जब पित्त बढ़ेगा, पित्त के जो आप प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे उसमें एक गुण बोला है सर, अर्थात सरकना। तो पित्त कोई भी इन्फेक्शन या कोई भी बीमारी जब तेज़ी से फैल रही है, जैसे सोराइसिस है बहुत तेज़ी से फैल रहा है, या फिर यही सफ़ेद दाग है बहुत रैपिडली फैल रहा है, तो वहाँ पे पित्त का इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए ऐसा होता है। तो आप देखिए अक्टूबर के मौसम में सबसे ज़्यादा पित्त बढ़ता है, और इस मौसम में किसी को सफ़ेद दाग है और वो व्यक्ति उड़द, दही, तिल, गुड़, दिन में सोना, ठीक है, या फिर बाहर से मतलब एकदम गर्म से आके तुरंत ठंडा पानी पीना, इस तरह की गलतियां कर रहा है, तो ये बहुत तेज़ी से सफ़ेद दाग आपका बढ़ने लग जाएगा। तो हम इलाज क्या करते हैं? इलाज में हम कोई भी जो गर्म दवा है या कोई भी जो स्ट्रॉन्ग मेडिसिन है वो अवॉइड करते हैं। जी हाँ, अगर आपको तेज़ी से वो फैल रहा है सफ़ेद दाग, तो आप बहुत बार नॉर्मल लोगों के मुंह से सुनेंगे कि ठीक है बाकुची का जो तेल मिलता है वो तेल ले ले और वो तेल लगा के धूप में बैठ जाओ, ठीक हो जाएगा। जी नहीं, इस टाइम पे कोई भी गर्म दवा या कोई भी स्ट्रॉन्ग दवा आपके सफ़ेद दाग की तकलीफ और बढ़ा देगी। यहाँ पे अभी सबसे पहले जो बढ़ा हुआ पित्त है उसको शांत करने की ज़रूरत है, तो जाकर आपका जो ये सफ़ेद दाग तेज़ी से बढ़ रहा है वो कम होगा। जैसे कि नीम, तो नीम कैसा है, ठंडा है, पित्त शांत करता है, तो नीम की जो टैबलेट्स आती है, नीम का पंचांग का जो पाउडर मिलता है वो लेना। सारीवा जैसी औषधि के ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो डाला है कि सारीवा का पाउडर आधा आधा चम्मच सुबह शाम लेना, कामदुधा जैसी औषधियाँ, लघु मंजिष्ठादि काढ़ा, इस तरह की दवाइयाँ सुबह शाम दो बार लेके हम उसे कम करने का काम करते हैं। पहला स्टेप ये करते हैं। एक बार वो थोड़ा सा स्टेबल हो गया, फिर हम डायरेक्ट आयुर्वेद में उसको शोधन करते हैं, खास करके विरेचन जैसे जो ट्रीटमेंट है, पंचकर्म मतलब पांच तरीके से शरीर की क्लीनिंग करना, तो विरेचन में अर्थात पाँच, तीन से पाँच दिन घी पिला के दो दिन मालिश करके फिर स्टीम दे के जो पित्त शरीर में एक्स्ट्रा बढ़ा हुआ है उसको शरीर से बाहर निकालना। और उसमें भी एक कमाल की दवा यूज़ की जाती है, खास करके मुंबई और महाराष्ट्र साइड में वो बहुत ज़्यादा मिलती है। वो ये जो काकोदुम्बर है, इस तरह के उसके पत्ते होते हैं, ऐसे फल होते हैं। अब उदुम्बर, आपने उदुम्बर को जिसको हिंदी में गूलर भी बोलते हैं, उसकी तरह ही दिखने वाला ये पौधा होता है, बट इसमें नीचे मतलब जड़ से लेके ऊपर तक हर जगह इसको फल आते हैं। ये फल की खासियत है। तो इसका हम बार बार यूज़ करते हैं क्योंकि इसके जो आप फ़ायदे बढ़ेंगे तो सबसे पहला बेनिफिट श्वित्र सफ़ेद दाग को कंट्रोल करने में बोला है। तो ये और आरगवत, आरगवत के ऊपर भी वीडियो डाला है मैंने, वो भी नीचे से विरेचन करके पित्त को निकालती है। तो वो ऐसे पेशेंट को हम विरेचन कराते हैं ताकि उसका पित्त शांत हो, तेज़ी से बढ़ने वाला सफ़ेद दाग कंट्रोल हो। तीसरी चीज़ जो की जाती है वो है जलौका का यूज़। जलौका अर्थात लीच, जिसको जोंक, जड़ू ऐसे अलग अलग शब्दों से कहा जाता है। तो सफ़ेद दाग में होता क्या है, जो आपके मेलेनोसाइट्स हैं उनका डीजनरेशन या फिर डिस्ट्रक्शन होने लगता है, मेलेनोसाइट्स ठीक से बनते नहीं। जलौका का काम क्या है, उन मेलेनोसाइट्स को एक्टिवेट करना। और जलौका एक काम क्या करती है कि जो भी बढ़ा हुआ पित्त है, जलौका पानी में रहती है, ऑलरेडी ठंडी है नेचर में, तो जो भी एक्स्ट्रा बढ़ा हुआ पित्त है, जो भी एक्स्ट्रा बढ़ी हुई हीट है, उसको वो कंट्रोल करने का काम करती है। तो उन सारी जगहों पे लीचेस लगाई जाती है, ये हम काम करते हैं। और सफ़ेद दाग के पेशेंट में खास चीज़ देखने मिलेगी, जो वाग्भट जी का आप चिकित्सा स्थान पढ़ेंगे, जो अष्टांग हृदय उन्होंने लिखा है, उसमें उन्होंने जो चिकित्सा के जो चैप्टर्स लिखे हैं उसके बीसवें चैप्टर को उन्होंने श्वित्र कृमि चिकित्सा अध्याय ऐसा कहा है। अर्थात श्वित्र मतलब सफ़ेद, सफ़ेद दाग जिनको भी तकलीफ होती है उसमें आप कृमि, कृमि मतलब जो वर्म्स के इन्फेक्शन है, आयुर्वेद में बीस अलग अलग टाइप के कीड़े या फिर कृमि या फिर वर्म्स इन्फेक्शन बोले हैं, उनका कहीं ना कहीं जरूर हाथ होता है। सोलह साल के नीचे का कोई बच्चा है या पेशेंट की ऐसी हिस्ट्री है कि खाने के बाद गुड़ खाना, मीठा खाना, दूध बहुत पीना, रात में सोने से पहले दूध पीना, दिन में सोना या चॉकलेट स्वीट बहुत ज़्यादा खाने, तिल उड़द ये ऐसे आइटम खाने की आदत है, तो ऐसे पेशेंट्स को कृमिघ्न बस्ती, कृमिघ्न बस्ती अर्थात ऐसी औषधियाँ जैसे कि विडंग जैसी औषधियाँ हैं, चूने का पानी है, उन चीज़ों को बना के उनको जहाँ से पेट साफ होता है वहाँ से वो औषधियों की बस्ती दी जाती है जिससे कि वो कृमि कंट्रोल हो सके। ये स्टेप किए जाते हैं। और एक लास्ट स्टेप हम जो करते हैं कि उनको डाइट में दो औषधियाँ डेफिनेटली लेने के लिए बोलते हैं, वो है खदीर और विडंग। इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो डाला ही है कि खदीर और विडंग, विडंग कृमि पे मतलब जितने भी वन वर्म्स इन्फेक्शन उसमें बेस्ट है, और खदीर चर्म रोगों पे, कुष्ठ पे सर्वश्रेष्ठ है। तो आप जितना भी टाइप से खान पान कर रहे हैं, मतलब पानी पी रहे हैं तो दो दो पिंच खदीर का पाउडर, दो पिंच विडंग का पाउडर डाल के लेना चाहिए। खाना बना रहे हैं तो बनाते समय आधा आधा चम्मच जैसे चावल पका रहे हैं तो उसमें डालना चाहिए। दाल में कोई भी पानी पी रहे हैं, नहाने के लिए अगर आप पानी गर्म कर रहे हैं तो उसमें दस दस ग्राम ये पाउडर डालकर उस पानी से स्नान करना, इन्हीं पाउडर को शरीर पे उपटन लगाना। तो जितने मल्टीपल सिस्टम से ये दवाइयाँ दी जा सकती हैं वो देने के लिए हम पेशेंट्स को बोलते हैं। और लास्ट, उनको दही, उड़द, तिल, गुड़, खट्टा, दिन में सोना, ठीक है, क्रोध करना, ऐसी सारी चीज़ें अवॉइड करने बोलते हैं। तो इतनी अगर चीज़ें करते हैं तो अगर तेज़ी से बहुत तेज़ी से सफ़ेद दाग फैलने की तकलीफ़ शुरू हो गई है तो वो अच्छे से कंट्रोल करने में मदद मिलेगा। मेडिसिन में जैसे मैंने बोला, सारीवा एक कमाल की दवा है, ठंडी है, तीन के तीनों दोषों पे जाती है। वो सारीवा द्यासो करके लिक्विड भी मिलता है खाने के बाद 20-20 एम एल, या खदीरा अरिष्ट जैसी जो दवाइयाँ हैं, पर अरिष्ट है तो थोड़ी गर्म होगी, तो सारीवा द्यासो जैसी दवाइयाँ ज़्यादा सूटेबल है। और ये सफ़ेद दाग में कमाल की दवा है। इतनी चीज़ें हम करने के लिए पेशेंट को बोलते हैं। कोई भी तेल लगाना, बाउची तेल वेल लगा के धूप में बैठना, ये सारी चीज़ें अच्छी नहीं हैं। ये अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं और अगर आपको तेज़ी से सफ़ेद दाग फैल रहा है तो वो आपको अवॉइड करनी चाहिए। ध्यान रखिए, पित्त बढ़ने के कारण ये होने वाली तकलीफ़ है, खास करके गर्मी और शरद ऋतु में ज़्यादा मिलेगा। और पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा जो सफ़ेद दाग के रोगी वो तो हमारे देश में है, ठीक। तो इस तरह की गलतियाँ अवॉइड करेंगे। और जो भी नेचर में ठंडी जो जो चीज़ें बोली हैं, डाइट में करेला, परवल, मूंग, जौ की रोटी, ज्वार की रोटी, इस तरह की चीज़ें इंट्रोड्यूस रखेंगे, 24 घंटे में दो बार खाना रखेंगे तो तेज़ी से फैलने वाला जो सफ़ेद दाग है वो अच्छे से कंट्रोल करने में मदद मिलेगी। आगे आने वाले वीडियो पे हम जो स्टेबल विटिलिगो होता है, मतलब ऐसा सफ़ेद दाग जो लंबे समय से एक ही जगह बना रहता है, उसके बारे में बात करेंगे। आपके सफ़ेद दाग से रिलेटेड क्या डाउट्स है आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। आपके कमेंट के आधार पे उस तरह के हम वीडियोस बनाने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।